देखिए, brilliant Knowledge के यूट्यूब चैनल में मैं एजाज फिर से एक बार आपका वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटा सा एक रिक्वेस्ट है आपसे, यदि इस तरह का नोट्स आप चाहते हैं तो आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से brilliant Knowledge ऐप को जरूर डाउनलोड कर लें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, प्रश्न है, लेखक की दृष्टि में, लेखक की दृष्टि मतलब लेखक के नज़र में सच्चे भारत के दर्शन कहाँ हो सकते हैं और क्यों? यानी समझिए, इस कहानी को जो लिखा है मैक्स मूलर, मैक्स मूलर का कहना है, लेखक के दृष्टि में मतलब इस कहानी के लेखक मैक्स मूलर के दृष्टि से मतलब नजरिया से सच्चे जो भारत है उसका दर्शन, दर्शन का मतलब देखने को मिलना, तो सच्चा भारत कहाँ देखने को मिल, कहाँ देखने को मिलता है ये हमें उत्तर में बताना है, और जहां भी मिलता है तो वहां क्यों मिलता है हमें, हमें इस बात को उत्तर में बताना है। तो चलिए उत्तर में देख लेते हैं। लेखक की दृष्टि में सच्चे भारत के दर्शन मतलब देखने को भारतीय ग्रामीण जीवन में हो सकते हैं। यानी सच्चे भारत के दर्शन कहाँ हो सकते हैं? भारतीय ग्रामीण जीवन में। भारतीय मतलब भारत का, ग्रामीण का मतलब होता है ग्राम का, और ग्राम का मतलब होता है गांव, जीवन का मतलब लाइफ। यानी सच्चा भारत का जो दर्शन है वो हमें गांव के जीवन में देखने को मिलता है। और ये गांव का जीवन कहाँ का है? भारतीय मतलब भारत का। आगे देखिए, अब आगे देखेंगे, सबसे पहले तो हम यहाँ पे देख लिए कि सच्चे भारत के दर्शन कहाँ मिलते हैं, तो भारतीय ग्रामीण जीवन में मिलते हैं। अब आगे अगर भारतीय ग्रामीण जीवन में देखने को मिलते हैं सच्चे भारत के दर्शन, तो क्यों मिलता है, हमको इस बात को हमें उत्तर में बताना है। आगे देखिए, क्योंकि ग्रामीणों का मन, ग्रामीण मतलब, ग्रामीण का मतलब होता है ग्राम का, गांव में रहने वाले लोगों को ग्रामीण बोलते हैं। ग्रामीणों का मन, गांव में रहने वाले लोगों का मन सच्चा होता है, यानी गांव के लोगों के अंदर सच्चापन, ईमानदारी ज्यादा होता है। उनमें सच्चाई, प्रेम, प्यार, करुणा का मतलब भी प्यार होता है, लगाव होता है, एवं सहयोग मतलब मदद की भावना कूट कूट भरा, कूट कूट कर भरा होता है। ये चीज़ ना गांव के लोगों के अंदर कूट कूट करके भरा होता है। इसलिए तो कहा गया है कि सच्चे भारत का जो दर्शन है वो ग्रामीण जीवन में यानी गांव में ही मिलता है। आगे इसमें कह रहा है, उनके समीप होने से, आगे, आगे कह रहा है कि उनके समीप मतलब पास होने से आनंद मतलब खुशी, उत्साह का, उत्साह का भाव जागृत होता है, मतलब जगता है। यानी उनके समीप मतलब ग्रामीण यानी गांव के लोग यदि आपके आसपास रहे, आपके समीप रहे, समीप मतलब पास में रहे, तो आपको आनंद मिलता है, खुशी मिलता है, अंदर में उत्साह का भाव आता है, एनर्जी का भाव आता है। भाव क्या होता है? जागृत होता है, जगता है। आगे देखिए, उनमें ही भारत की वास्तविक संस्कृति की झलक मिलती है। उनमें मतलब ग्रामीणों में, गांव में रहने वाले लोगों में ही वास्तविक, वास्तविक मतलब रियल में, असली में जो भारत का संस्कृति है, संस्कृति मतलब भारत का जो रीति रिवाज है, झलकती है। मतलब गांव के लोगों में ही वास्तविक संस्कृति देखने को मिलता है। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। धन्यवाद।